आज हमारे पाद मौजूद है एक ड्रागन फ्लाइ जो हमें जखमी हालस में मिला है हमने इसकी एक टांग को बांग दिया है थ्रेट की मदद से बाकी ये अभी भी जिन्दा है तो आज हम इसके बारे में जानते हैं ठाने की फॉक्ता चेरा है काफी डिंजर्स लिखता है सामे से देखने पर दो एंटिनास है इसके सर पर दो बड़ी बड़ी आँखे इसके पास ठीपेर्स अफ लेग हैं वन पर सेकंड पर और ये थर्ड पर लेकिन ये क्योंके हमें जख्मी हालत में मिला है तो इसके यहां से लेफ्ट साइट के दो लेग टूप चुके हैं वन और यह टू यहां से दो लेग टूप चुके हैं और इस हात में इसके चोटे-चोटे माउथ के पास दो पेयर लेग अलग हैं वन और यह टू यह टू पेयर्ज हैं आप देख सकते हैं इसकी मेड़त से पकड़कर जिस चीज को चाहे वो खाता है, ये इसका माउथ है, ये इसका एब्डोमेन, हैड, इनकी गिल्स नहीं होते, ये अपने इस ट्रंग क्याई की मदद से ब्रीधिंग करते हैं, सांस लेते हैं, देख सकते हैं, आप इसके छोटे-छोटे तो हॉल्स हैं यहाँ पर, और वन, और ये टू, बहुत चोटे-छोटे होल्स हैं ये, एक होल यہ रहा और एक होल ये रहा, इसकी मदद से सांस लेते हैं, और यहाँ पर भी इसके अफ्रीधिंग सेल्स मौजूँद हैं, अब बात करते हैं इसके अब्डुमेंट पार्ट की, इसके अब्डुमेंट पा जिन्दा है और यह ब्रीटिंग कर रहा है अगर हमने इसकी टांग खोल दी तो यह यहां से भग जाएगा हम वीडियो के एंड में इसे ओपन कर देंगे और इसे अजाद कर देंगे देख सकते हैं यह इस तरीके से अपने शिकार को पकड़ लेता है और छोटे-छोटे लेक्स की मदद से उसे अपने माउट तक पहुचाता है इसे अप salts अपना में ध्याद थेकी अब हमाम जबन में दड़ केते हैं अब हम कोशिश करते हैं इसे सीदा बिठाने की और यह गर्टीश सीदा बेठिया अब हम इस ्रैट से अजाद कर देते हैं जोब इस थ्रेड से अजाद कर देती है तो और हो काफी मुश्किल है बद हम कोशीश कर देती है अब इसका थ्रेड खोल दिया है देख सकते हैं अब इसके पीछ्य वर्य टांग केतनी लंबी है और अब यह बैख चुका है और अब यह हमदा कर सकता है तो आपको दिखाते हैं कि इसके पेर्स ऑफ लैक कैसे होते हैं इस तरफ का जो लैक से दो तूट के कहीं देच चुके हैं तुस विसके पेर्स के बारे में पता नहीं वो कहा है और ये बोजिश में के बुद जाए अपने बैंस देच चटा ये बूफ कर जाए है हमें पार इसको साइडे को दिखाते हैं पेस का हैड़ साथ में दो इसके फीलर्स हैड़ पर लगी दो बड़ी-बड़ी आखें लगी पलो आपको दो आइस कर दो कर दो कर दो